Hey everyone, welcome back to our channel BA Learners तो आज हम जो बात करने वाले हैं वो topic रहेगा हमारा learning learning में क्या क्या concept है, उसकी importance और types और factor affecting learning ये चारो का topics हम इस वीडियो के अंदर cover करेंगे तो वीडियो के end तक जरूर बने रहना, अच्छे से concept को clear कर लेना और आप लोगों की बहुत comments आ रहे थे कि माम first year की classes नहीं हो रही है या video upload नहीं हो रही है तो अपसे daily upload हुआ करेगी and जो भी topic है video के end तक बने रहा हूँ, अच्छे से clear हो जाएगा हिंदी में जो मैं आपको समझा रही हूँ, PPT बेशक English में हो, मैं आपको लोगों को सबको हिंदी में समझाऊंगी तो आप लोगों के लिए जादा convenient रहेगा topic को समझना और easy language में cover करना तो जिसने मेरे चैनल को subscribe नहीं किया, फटा-फट से कर लो, don't forget to hit the bell icon जिससे आपको मेरी daily notifications मिलती रहेंगी चले स्टार्ट करते हैं, देखिये, learning क्या होता है, एक concept है, एक यह बहुत मुश्किल सा कह सते हो, आपकी मुश्किल होता है यह task जिसको learn नहीं होता, उसके लिए यह task ऐसा है कि बस क्यों करना है हमें यह learn तो यहाँ पर वही चीज है, learning is very complex process, बहुत complex होता है, and there is no fixed definition of learning, so we just look some of definitions provided by different authors, dictionaries, etc. इसके कोई भी fixed definition नहीं होती है, कि हम एक learning को define कर सके कि learning होता क्या है, तो जो जो हमने जहां-जहां से मेरे को मिल सकती थी, different authors से मिल सकती थी, dictionary से मिल सकती थी, मैं आपके लिए collect करके, आपको समझाने की कोशिश कर रहे हैं, hopefully आप लोगों को समझ में आ जाएगा learning का मतलब, the activity or process of gaining knowledge or skill studying, practicing, being taught or experiencing something, the activity of someone who learn, देखिए, किस ने कहा है, मैरियम वेबस्टर ने कहा है, कि कोई भी knowledge gain करना, या जो skill studies होती है, proper studies होती है, उनको करना, keep practicing, बार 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 किसी भी चीज को आप repeat करते रहेंगे, पढ़ते रहेंगे कोई भी चीज, या कुसी चीज का आप experience लेते हैं, जब कोई आप activity कर रहे होते हैं, और तो क्या हो जाता है, वो आपको learn हो जाता है, तो वो चीज कहां include की जाती है, learning में include की जाती है, ठीग है, Learning can be defined as the acquiring addition, modification, alteration, etc. in learned behavior, understanding, knowledge, values, etc. Learning को एक different तरीका है समझाने का कि हम वहाँ पर modification करते हैं, acquire करते हैं, means knowledge gain करते हैं अपने according modification करते हैं, जो alternates होते हैं वो निकालने की कोशिश करते हैं कि इसमें हमने यह समझाता तो इसका alternate क्या हो सकता है means कुछ और तरीका क्या हो सकता है तो उस behavior को, learning के behavior को, समझने को, values को और जो हमारी knowledge है, उसको हम क्या कहते हैं, learning कहते हैं ठीक है, यह simple सी एक आप कह सकते है, definition है कि learning होता क्या है next देखते हैं, देखे, academic learning क्या होता है, हम यहाँ परते हैं academic means हो गया, जो बच्चे स्कूल जाते हैं, स्कूल में क्या लॉन करें, अकाडमी से मतलब हो गया, क्या आपकी studying से related, जो learning होती है it can be defined as the learning happening in the classroom or increase the achievement in academics देखे, यह define ऐसे किया जा सकता है, कि जो classroom में activities हो रही है या जो academic में आप achievements increase कर रहे हैं उसे हम क्या कहेंगे, academic learning क्यों, क्योंकि आप learn करके एक अपने goal को हासिल कर रहे है second, every activity in the classroom can be set to be learning activity देखे, जो भी class में activity होती है, हम उसको क्या कहते है, learning activity कहते है क्यों वो class में हो रही है, यह यहां तक आपको समझ में आ गया होगा next, देखे, यहां पे और definition में आप लोगों के लिए साथ शेयर कर रहे हूँ मैं आपको कहा तक कि dictionary में से, जहां से में जो different authors से मिली मैं आप लोगों के लिए वो लेकर आई हूँ, देखे तो उस प्रोसर्स को क्या कहते हैं, हम लर्निंग का नाम दे रहेते हैं ठीक है, next, देखते हैं, definition of learning फिट से और definitions हैं, जितनी भी definitions हैं, जो आप लोगों को समझ में आती हैं, वो आप अप करिये, बाकी सब छोड़ दीजे लर्निंग क्या करता है, जो हमारी strength होती है, वो correct response करता है, जो हमारी मानलीजी आप किसी भी चीज में बहुत अच्छे हैं, तो वहाँ पे आपको correct response देगा, और जिस चीज में आप weak हैं, वो आप से धीरे-धीरे छोड़ता जाएगा, नहीं मैं यहाँ पे weak हूँ, यह लर्निंग आपको अच्छे से हो जाती है, लर्निंग involves editing, adding new information to your memory, लर्निंग involves making sense of the presented material by attending to relevant information, mentally reorganizing it and connecting it with what you already know, लर्निंग का मतलब क्या होता है, कि learn आप जो भी कुछ आप कहें भी किसी भी environment में जा रहे हैं, तो new information आप अपने mind में recollect करते हैं, और जो अपनी जो होती है कि कहते हैं, information होती है, वो relevant तरीके से attend करते हैं and material के अंदर presented material by attending to relevant information, it means कि आपके mind में जो भी material है, जो भी knowledge है, जो इसको इस तरीके से represent करते हैं, जहां पर आप जो चीज अटेंड कर रहे हैं, वो आपको mind में click होता है, mentally recognize होने लगता है, कि नहीं यह चीज ऐसे नहीं ऐसे थी है, यह यह मैंने face किया हुआ है, and connecting it with what you already know, और जो आप लोगों को आप पता होता है, उससे connect हो जाता है, example के त तो वो क्या कर रहा है, आपके mind में recollect कर रहा है, कि यहां पर मैं उस दिन आया था, इस function में आया था, यह वही जगा है, तो आपकी जो memory है, वो learning पावर से reconnect होरी है, और आपको recognize कर वारी है, तो यहां पर यह चीज है, अब देख रहे हैं, यह हमने जितनी भी definitions थी, types of learning था, discrimination learning and concominant learning, यह चारो पांचो learnings जो होती है, बहुत easy है, जल्दी से पढ़ लेते हैं, क्या होती है learning, बेखे, cognitive learning क्या होता है, इस can be defined as the acquiring of information, understanding, memorization, recalling, when necessary, this is also known as intellectual learning, लेर्निंग क्या होता है, जो cognitive learning होती है, उसको हम क्या कहता है, intellectual learning भी कहते हैं, जिसमें की, आप कोई भी information acquire करते हैं, means gain करते हैं, understand means, समझते हैं, memorization means, अपने mind में डालते हैं, recall करना start कर देते हैं, जब आपको उस चीज की need लगती है, तो उसको intellectual learning भी कहा जाता है, even learning anything is not possible without cognitive skills and most of the learning is linked to cognitive learning and it is very complex process, सबसे जो आप कह सकते हैं, कोई भी step चरना है, तो सबसे main step क्या होता है, मारा first step होता है, अगर हमने first step basic clear कर लिया, तो आप आगे advanced course भी अराम से कर सकते हैं, for example, अगर आपने ABCD सीखी है, तो आपको words पढ़ने में कोई problem नहीं आएगी, अगर आपने ABCD ही नहीं ढंक से पढ़ी, नहीं ढंक से आपको पता, तो आप अराम से वो words नहीं recall कर सकते, नहीं पढ़ सकते, सेम ऐसा ही यहाँ पर possible है, कि अगर आप cognitive skills आपकी नहीं अच्छी होंगी, means learning power, interaction करने की power, जो आप differentiate कर रहे हैं, memorize कर रहे हैं, वो power अच्छी नहीं होगी, तो आप कोई भी चीज learn अराम से नहीं कर सकते, तो वो चीज यहाँ बताए गई है, कि cognitive skills सबसे main होता है, most of the, यह समझ लिए, most important part होता है, यह हमारा learning process का, जो कि वो थोड़ा complex भी रहता है, लेकिन अगर आपने इसे किया, तो वो linked कर पाएगा, easily linked कर पाता है, memorization से, understanding से, information से, recall कर पाता है, जब उसको ज़रुरत होता है, ठीक है, next देखते है, psychomotor learning और action learning, देखें, नाम से ही समझ में आ रहा है, action learning और psychomotor, जो आपको अच्छा लगे, वो आप catch कर लीजिए, बाकि आप छोड़ दीजिए, action means जब आप कोई वोग कर रहे हैं, psychomotor means आप continuous work कर रहे हैं, जैसे आपने जिम जा रहे हैं, exercise कर रहे हैं, कोई आप running कर रहे हैं, reading कर रहे हैं, कोई भी action आप कर रहे हैं, तो वो चीज़ यहाँ पर आती है, इसमें क्या होता है, कि यह linked करता है, हमारे actions है, कि हम किस तरीके से learn कर रहे हैं, प्रोसेस को, उसके बाद जब आता है, वो हमारे play, यह जो बहुत psychology, बहुत important role play करता है, हमारे mind के साथ, कि हम जिसमें भी indulge होते हैं, मिलते हैं काम करने के लिए, तो वो हमारी skills को अच्छा करता है, learn करता है, कोई भी जो हमारी skills है, उनको enhance करेगा, और finally, वो हम जो action कर रहे हैं, वो हम सीख जाते हैं, for example, riding a bicycle, swimming, playing any game, बच्चों की जैसे आप ले सकते हैं, पांस साल से 12-13 साल तक का बच्चा बहुत खेलता है, तो वो खेलने में उसका जादा दिमाग होता है, तो उस age में वो bicycle भी अच्छी सीख लेता है, अगर हम playing उसको swimming सीखाएं, तो वो बहुत जल्दी कैच कर लेगा, जबकि अगर थोड़ा बड़ा हो जाता है बच्चा, तो उसको problem आती है, अगर जो छोटे बच्चे को आप कराऊगे तो वो जल्दी सीख जाता है, क्यों उस तेम उनकी growing age बहुत तेजी से बढ़ रही होते हैं, उनका माइंड तो वो हची बहुत जल्दी कैच करते हैं, या कोई भी game उनको सिखाओ, तो वो सीख जाएंगे, इस type of learning requires coordination between brain and body, देखें यह जो learning है, वो coordinate करती है, हमारे brain और body को, brain कहता है भगो, तो body भगना शुरू करती है, brain कहेगा swimming जा रहे हैं, तो swimming करनी है, तो body हाथ और पैर की movement करती है, तो वो चीज हमारी coordination में रहती है, in institution we learn practical skills through this type of learning, institution में हम जहाँ पढ़ने जाते हैं, उसे institution कहा जाता है, जहाँ हम पढ़ने जा रहे हैं, वहाँ इस type की practical learnings भी कराई जाती है, next देखते हैं, effective learning, effective learning क्या होता है, जिसमें this type of learning relates with that, how we include emotions and feelings, how we value learning, like and dislikes in learning, some behavior should be done or not, etc. देखे, इसमें क्या है, इसमें में समझाया जाता है, emotions include होते हैं, इस learning के अंदर, feelings include होती हैं, और किस तरीके से हमें learning की value पता चलती है, like पता चलते हैं, कि क्या पसंद है, क्या नहीं पसंद है learning के अंदर, हमारा behavior depend करता है, और नहीं भी करता है, किस चीज़ पर, हमारा किस चीज़ पर depend करता है, effective learning पर, लेकिए, जिस बच्चे ने, कभी family की, आप ये कह सकते हैं, कि एक family, जो family होती है, उसका प्यार देखा ही नहीं है, तो उसके अंदर feelings होंगी ही नहीं, क्यों उसको ये बस इतना होगा, कि हाँ, ममा नहीं है, पापा नहीं, लेकिन जो एक attachment होती है, कि हाँ, ये होना चाहिए, वो feelings कहां से आती है, जब families के साथ तुम रहना शुरू करते हैं, तो वो feelings, जो emotions होते हैं, वो कब आपके develop होना हो जाएगा कि क्यों मेरी बहन इतने दर्द में है, तो वो चीज emotions और includes कहां आते हैं, हमारे effective learning में आते हैं, ठीक है, हमारी पसंद नापसंद learning में कि हमें हमारे behavior को क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, वो सब चीज इस part के अंदर include की जाती है, in this type of learning, we receiving, responding, values, organizing, characterizing or internalization of information, इसके अंदर क्या है, हम receive means, प्राप्त करते है, responding means, अगर हमने जब जो चीज रिसीज की, उसका हम जवाब दे रहे हैं, values means हो गया, हमारे मूले क्या है, कि हमें पता होना चाहिए, कि हमें किस के साथ क्या करना है, मतलब अगर आपका कोई relative है, तो उसको कैसे बुलान है, या कैसे उसको आदर देना है, वो चीज आप लोगों को पता होनी चाहिए, organizing means, आयोजना कैसे करनी है, किस तरीके से करनी है, मतलब यह सारी चीज़े इस पार्ट के अंदर आ जाती है, कि हमें give and take किस तरीके से करना है, discriminative learning, discriminative learning क्या होता है, in this concept, discriminate, नाम से ही पता चल रहा है, कि discriminate मतलब क्या होता है, बेदभाव, मतलब अलग-अलग कर रहे है, कि यह चीज ऐसे होगी और यह चीज ऐसे होगी, दोनों को आप mix नहीं कर सकते, तो discriminate से आप question से, इस नाम से ही पता चल रहा है, this concept of learning was given by robot and gangay and he put this learning on 5th level of, 5th level before the concept learning in the hierarchical classification of types of learning, इसके अंदर क्या बता है, वैसे तो 8 levels होते हैं, बट यह 5th level पे है, 8 levels की हम किसी और वीडियो में बात करेंगे, यह 5th level है, 5th level पे इसको रखा गया है, concept of learning को, इसमें क्या बता है कि classified किया जाता है, in this learning, he said that, if the concept is clear, comparison and discrimination can be easy and some same process can be accepted for other kind of concept, इसमें क्या बता है कि आपको comparison clear है, कि इसका यह comparison आपको differentiate पता है, कि comparison करना है, आपको तो आपको पता है कि इसमें यह चीज़ आएगी, इसमें यह चीज़ आएगी, और वो discriminate आप easily कर सकते हैं, process same होता है, different kind of concepts का, बस आपको पता होना चाहिए कि हमें किस तरीके से discriminate करना है, ठीक है, next देखते हैं, core commitment और collateral learning क्या होता है, this kind of learning can be defined as the basic instinct of human being that we all, we also learn unconsciously through our environment, देखें, जो unconsciously आपको समझ में आ रहा है, जो आप learn कर रहे हैं, वो इस part के अंदर include होता है, अब आप पूछो के मैं, unconsciously, मतलब किसे learn कर सकते हैं, वह सो रहे हैं तो I'm unconscious, मतलब, जब अढ़ल को उर्षीट नहीं होता हैं, अंखें बंद बंद होरी हैं, जो भी चीज़ आपनी activity से करते हैं, मतलब हमारेoda बॉर्ड़ अक्टिव होती है, Unconsciously हम क्या सीखते हैं? Unconsciously देखे, बहुत चीज़े सीखी जाते हैं, आप मानले कहीं जा रहे हैं, आपका माइन नहीं है, बट सडनली कुछ ऐसी बात हुई, आपके माइन ने क्लिक कर ली, वहां से आपने सीखा, बच्चा क्या करता है? बच्चे के सामने, आजकल बच्चे मोबाइल चलाना सीख जाते हैं, या आप उन लोगों को सीखाते हैं? नहीं, बच्चे ने unconsciously सीखा, कैसे सीखा? क्योंकि ममा या पापा या कोई भी फैमली मेंबर फोन चला रहा बच्चे के सामने, बच्चे ने catch कर लिया, वो unconsciously सीख जाता है, वो जिस जो आप environment से unconsciously सीख we will be like them through unconsciously learning. देखें, यह बहुत छोटा सा एक्जामपल है, अगर आपको कोई, इसमें तो आपको एक्जामपल दिया गया है, कि आपकी जो सुसाइटी है, वो honest है, आपको लग रहा है कि नहीं, यह जो मेरा पडोसी है, यह बहुत अच्छा है, इमानदार है, बहुत सपोर पार्ट करता है, तो unconsciously आप भी उसकी तरफ जुखाव हो जाता है, आप लोगों का, कि नहीं, वो अच्छा है, तो मैं भी अच्छा रहूंगा, मैं भी उसके साथ ही करूंगा, गलत नहीं करूंगा, तो वो चीज अपने लरन करी और उसको इंपलिमेंट कर दिया, ठीक है, so in classroom other factors are very also very important how teachers behave with other students or other staffs or uses words देखिए बहुत important role play करती है हमारी life में एक teacher अगर हमें teacher अच्छी मिल जाती है हमें values भी आ जाते है हमें सारी चीज़े भी पता होती है कि हमें किस तरीके से क्या चीज़ करनी है honest रहना है नहीं रहना है हमारा talking का behavior कैसा होना चाहिए हमारी presentation खुद की कैसी होनी चाहिए अगर teacher एक अच्छा बनके जाता है school में तो जो girls होती है या boys होते हैं impress होते है यार teacher ऐसी आई हमें भी अच्छा लगना है मैं भी उनके जैसा बनूगा या जो वो किस तरीके से समझा रही है मुझे भी वो चीज़ आउप्ट कर ली है और teacher गलत बोल रही है तो आप लोगों के उपर क्या पढ़ेगा यार यह तो ऐसे बोलती रहती है अच्छे जो बच्चे होंगे वो अवाइड करना शुरू कर देंगे लेकिन जो बच्चे बहुत जल्दी गलत चीज़ों को कैच कर लेते हैं वो क्या करेंगे वो गलत चीज़ की तरफ भागेंगे तो जो teacher है वो हमारे जो है लाइफ में बहुत important role play करती है कि teacher other students के साथ कैसे behave कर रहा है staff के साथ कैसे behave कर रहा है या किस तरह के words वो बोल रहा है ठीक है factor influencing learning अब हम बात करेंगे factors क्या क्या हैं जो learning को influence करते हैं environmental factor psychological factor motivation factor interest communication emotions and intelligence यह जितने भी factors हैं आप लोगों के यह सारे इस top video में भी में next cover कराऊंगी अगर video पसंद आ रही है तो don't forget to hit the bell icon जिससे आपको मेरी daily notifications मिलती रहे और अपने friends के साथ colleagues के साथ siblings के साथ जिसको लगता है कि exam देने वाले हैं उनके साथ सबके साथ ये वीडियो इतनी शेयर करो कि उनको भी अच्छे से concept clear हो जाए और subscribe तो मेरी चानल को करी देना देखिए first पढ़ते हैं environmental factor environmental factor क्या होता है here environmental environment can be environment can be society distraction can also hamper the learning देखिए hamper कर देती है means boost up कर देती है हमारी क्या society co-culture जो co-cultures होते है background होते है उसको करती है society social culture background जो महरी इसको एक यह भी कह सकते है कि हमारी society से पता चलता है कि हम क्या है कहते हैं न कि उसके दोष्तों से पहचान होती है इनसान कैसा है कभी बिलेटिफ से पहचान नहीं होगी family से पहचान बाद में होती हैאני议िद दोस्त लेके जाता है तो उसकी personality और दोस्त दो चीज होती है उससे पहचान हो जाती है कि बच्चा अच्छा है या फिर बिगड़ा हुआ है तो वो चीज आपकी सोसाइटी मैटर करती है कि आप कैसे हैं कैसे नहीं तो वो आपकी लाइफ में बहुत इंपोर्टेंट जिसे गएदेना क्रियोशल रोल आपकी क्थी प्ले करती है प्ले सिम्पोर्टेंट रोल इन लर्निंग साफ फोल्डिंग सोव साइटी नियर अस इस नॉट सो सपोर्टिव नइक रिएट सेक्टर दर लर्निंग कैन भी डिस्टॉब्ड देखिये सीधी सीधी सी बात है इसको बहुत सिंपल तरीके सरहा आपको बेक्ग्राउंड से वो बिलॉंग कर रहे हैं उनको अगर गलत दोस्त मिलिया तो वो गलत सुसाइटी में जा रहे हैं जहां पर ज्यादा मोटिवेशन नहीं मिलता है ना इंटेलिजेंट पीपल्स मिलेंगे ना सपोर्टिव मिलेंगे कि तु यह गलत काम मत कर तु अच्छा प्ले करती है और इसी बजा से कई न कई आपकी जो लर्निंग पावर है वो डिस्टरब हो जाती है जब डिस्टरब हो जाएगी तो आप कुछ अच्छी बाते सीखी नहीं पाएंगे फिजिकल इंवार्मेंट सच एस डेस्क एन इलेक्ट्रिसिटी जो फिजिकल इंवार्म इस अलसो वेरी रिस्पॉंसिबल फॉर दी लर्निंग इफ वी आर फिटीग दी लर्निंग कैन बी डिस्टरब देखिस साइकल लॉजी मीन्स आप जब मेंटली और हेल्थ से प्रिपार होंगे तभी तो लर्न कर पाएंगे अगर आपके अंदर इन्लेस है बहुत जादा प बहुत जाद जाद आपको जाद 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 है तो आपको चीख ही नहीं सकते हैं इफ वी आर हेल्दी वी कैन पार्टिसिपेट इन एवरी क्लास एक्टिविटी आं एन्हांस लर्निंग देखिए अभी मैंना आपको बोला अगर आप अप हेल्दी है तो आप हर इंटरप्शन ओफ इनार लर्निंग प्रोसेस दिखें जो इन्नेस मीन्स होता है यहाँ बिमारी अगर जब बिमारी होगी छोटी हो या बड़ी हो च्रॉनिक हो या इंजरी जब आपको छोटा सा चाहें स्मॉल बाउंड मींस आपको छोटी ची चोट लगी है महाँ पे छो कि आपकी लर्निंग डिस्टरब्ड ना हो मोटिवेशन क्या होता है मोटिवेशन होता है बूस्ट करना अपने आपको मोटिवेट करते रहना कि नहीं मुझे यह चीज़ सीखनी है करनी है अपना कुछ गोल सेट कर लिया और उस गोल को अचीव तब तक करते रहना जब तक उसके लिए ट्राय करते हैं जब तक आप वो गोल अचीव नहीं कर लेते हैं ऐसे दोस्त ऐसी सोसाइटी बनाना बहुत जरूरी है we learn we are learning because because there is some kind of motivation in us someone is learning because they have some goals, expectancies, some kind of driver motive and reinforcement etc. encouraging student time to time through different means rewards, goals, incentive etc. is very important because the as motivation and enhanced learning and if someone lack the motivation they cannot be learned because nothing can be make them to learn due to lack of motive drives and goals देखिये इसमें बहुत simple लिखा गया है इसमें क्या बताया गया है इसमें सिर्फ इतना बोला गया है कि आप अपनी जो गोल्स हैं आपके जो गोल्स हैं अगर आप उसके लिए बार बार की प्रैक्टिसिंग करते रहेंगे कि माइन में टार्गेट सेट कर लिया मुझे वो चीज अचीज अचीव करनी है और उसके लिए अपनी पूरी जान लगा दीजे अगर आप स्टूडेंट्स को हम इंकरेज करते रहेंगे मान लिजे एक बच्चा है डल से अवरेज पर आया है बच्चे ने महनत की अवरेज पर आ गया अप कोई टीचर उस बच्चे को इतना मोटिवेट कर रहा है नहीं बच्चा तो और कर सकता है बहुत अच्छा किया ह कोई भी गोल दिया है उसे कोई भी गिफ्ट दे दिया उसे मेडल दे दिया सर्टिफिकेट दे दिया पूरी क्लास के सामने तो उसमें बूस्ट अप आ गई सेम ऐसे ही इंसेंटिव होता है कि अगर हम जॉब कर रहे है उसको उनको बूस्ट अप करने के लिए इंसेंटिव दे दिया एक्स्रा कि आपने यह काम किया appreciation कि आपने यह आपका gift है या यह आपकी salary है जिसमें आपको bonus दिया जा रहा है तो वो जो हमारा जो employee है वो और अच्छा काम करने की कोशिश करेगा goals set कर लेगा इससे क्या होगा motivation उसे motivation भी मिलेगी और उसकी learning भी enhance हो जाएगी अगर यह चीजे नहीं होती है तो वहां क्या आता है lack of motive drives आजाता है कि वहां हमें कुछ सेट ही नहीं करना है जब society गलत मिल गई ठीक है next interest कि किसी भी चीज में आपको इंट्रस्ट होगा automatically आप अच्छे से learn करने लगे उसको easy way में opt करेंगे और अच्छे से learn करेंगे उसको easy इतना बना देंगे कि आपको learn हो जाएगा तो इसमें क्या कहते है इवार्ट्रॉनिक क्या कहते है कि the more interested or crucial the individual the learning can be quite easy जो बहुत जादा curious होंगे उस बात को लेके interested होंगे तो वह learning को बहुत जल्दी भी कर लेंगे और easy भी बना देंगे so if some individual do not have interest in particular subject topic unit etc learning can be boring and can take much time अगर आपको कोई concept पता ही नहीं है समाझ ही नहीं तो वह लोग आप करोगे ही नहीं उसको क्या करोगे topic और हिस्ट्री ले लो आप जब 8 में होंगे 9 में होंगे बच्चों बहुत बंदी लगती थी मुझे खुद को बहुत लगती लगती थी तो वह topic communication यह communication तो बहुत है कि मतलब जब तक communication नहीं होगा वो चाहे हमारा कोई भी पार्ट हो चाहे हमारी family के साथ हो relatives के साथ हो ex-wife teacher teacher और student के साथ हो husband wife के साथ हो अगर यह clear नहीं होगी तो सब चीज खराब हो जाएगी if there is no clear and effective communication the learners are not going to learn much because for learning there should be clear transfer of ideas thoughts and opinions इसमें क्या बता है अगर आपकी no clear है मतलब आपकी communication clear नहीं है तो वो कहीं ना कहीं आपको effect दे रही है आपकी learning power पर जब आप teacher से कुछ पूछ नहीं सकते आप उन्हें कुछ बता ही नहीं सकते तो आप क्या learn करेंगे ठीक है वो चीज खराब कर रही है और आपके जो thoughts है ideas है opinions है वो आप share ही नहीं कर रहे है clear ही अगर गलत है तो teacher कैसे clear करेंगे जब आप उनको बताएंगे तो वो चीज होई नहीं रही है तो वहाँ चीज वो लाग कर जाती है आपकी learning इन communication language skills are very important to us use right word at the right place communication में क्या होता है कि हमें इतनी knowledge होनी चाहिए कि कौन से time पे हमें क्या चीज राइट बोलनी है हमने एक word right बोला first impression last impression होता है सबको बता होगा हमने एक word ऐसा बोल दिया हमारा impression zero हो गया और हमने एक ही word ऐसा बोल दिया हम zero से जो हमारा level महां कुछ भी नहीं था हमें को जानता भी नहीं था अब हमारी तारीफ कर रहे है तो वह आपकी language skill आपका बोलने का तरीका आपका पहनावा वो चीज़ डिसाइड करती है emotions क्या होते हैं कब आप emotions में आ रहे हैं कब आप गुसा कर रहे हैं angry कर रहे हैं frustrated हो रहे हैं means खुद से बहुत जादा मनलब गुसे में हैं कि वो चीज़ also effect the learning वो बहुत जादा effect करती है आपकी learning पे because our mind is not able to process the information efficiently when there are emotional changes occurring in our mind and body जब हम mentally सही नहीं होते तो हमें frustration भी हो जाती है बहुत बार गुसा भी आता है बिना किसी वजह के और दुखी भी हो जाते हैं same time पे तो वो चीज़ की होती है क्योंकि हमारा mind stable नहीं है mind अच्छे से काम नहीं कर रहा है वो चीज़ गलत चीज़ ही देख रहा है emotional हमारी जो occurring है mind हमारे mind और body की वो imbalance है तो उस वज़े से हमारे learning effect करती है intelligence क्या होता है intelligence होता है in this in this intactual or cognitive level of learners if they are intactually not up to the mark they may have problem in learning and individuals differences play important role in this and all kind of factors देखें ये cognitive level और उस टाइप से उसमें आता है ये अगर बच्चे नहीं कर रहे हैं up to the mark उनको नहीं problem learning नहीं पता है कैसे solve करनी है और individual differences नहीं पता है जो हमारी life में बहुत important role play गरते हैं किसी भी factor में आप चले जाए हर चीज में जो individual differences होते हैं उसको बोलोगस के बैको इन बाता है इठिया होता है एकदेशी के लिए नहीं किसी को दूस्रे से compare नहीं कर रहो हूं वो खराब है, it means अगर आप में basic knowledge नहीं है, तो वो चीज कहीं ना कहीं आपकी learning को effect करती है, up to the mark नहीं लेके जाती है, we are aware that there are so many learning disabilities and IQ matters a lot in learning particular things and something, जब हम कोई चीज learn करते हैं, disabilities आज के time में ये देख सकते हैं आप देख सकते हैं, 100% में से 5% या 10% ऐसे बच्चे होते हैं, जो नहीं कर पाते हैं अच्छे से learn, जिनका दिमाग कमजोर होता है, अब आपकी IQ level ही इतना कम है कि आप कुछ पढ़ी ही पा रहे हैं word को तो आपकी learning वहाँ पे बहुत जादा lack कर जाती है और कुछ चीज़े आपको नहीं समझ में आती है तो उन बच्चों के लिए special classes दी जाती है तो इस वीडियो को यहीं end करते हैं, आप लोगों को अगर समझ में आया हो, concept clear हुआ हो तो वीडियो को like, share और comment जरूर करके बताना कि वीडियो कैसी लगी और मेरे चानल को subscribe जरूर कर देना मिलते हैं next unit पे last unit आप कर रहे गया है learning and teaching आपकी book complete हो जाएगी fourth unit रहे गई है, third unit मैंने आपको लोगों को cover करा दिया only fourth unit रहे गई है, fourth unit भी जल्दी आजाएगी, उसके बाद हम new subject लेंगे, चलिए मिलते है नेक्स वीडियो में तब तक ले बाबाई, टेक केर